Hello everyone, welcome to wifistudy which is a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं gk के कुछ और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली वीडियो, तो प्लीज़ शुरू से लेकर एंड तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना भूलिएगा मत, ठीक है। और देखिए अनअकैडमी पर आप किसी भी एग्जाम की कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। एसएससी से लेकर यूपीएससी तक सभी एग्जाम की तैयारी आप अनअकैडमी पर कर सकते हैं। जब भी आप कोई सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं तो उसमें आपको एक रेफरल कोड की ज़रूरत होती है। रेफरल कोड यानी कि जिससे कि आपकी फ़ीस में 10% का डिस्काउंट मिल जाए, और अगर आपके पास कुछ कॉइन्स हैं तो और भी एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाए। तो उसके लिए आपको ये कोड अप्लाई करना होगा STUDY10 without any space. इस कोड को जैसे ही आप अप्लाई करोगे तो आपकी फ़ीस कम हो जाएगी और आप पेमेंट करेंगे तो आपको बेनिफिट मिल जाएगा। अनअकैडमी प्लस के सारे बेनिफिट दोस्तों आपको एक साथ मिल जाते हैं जैसे ही आप सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं। और एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके लिए ये है कि एसएससी कैटेगरी में मेरी दो स्पेशल क्लासेस चल रही है जिनको कोई भी स्टूडेंट ज्वाइन कर सकता है। बस ध्यान रखिएगा कि इसमें भी आपको कोड STUDY10 ही अप्लाई करना है, STUDY10, ठीक है। STUDY10 code लगा के आप ज्वाइन कर सकते हैं। 2:30 बजे और रात के 11 बजे दोनों स्पेशल क्लासेस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। बस जाइएगा, कोड अप्लाई करिएगा और ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को।
दोस्तों आज की पीडीएफ का पहला क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्रीय फ्रेमवर्क कन्वेंशन यानी कि UNFCCC या FCCC के रूप में भी जाना जाता है। तो जिसको भी आंसर पता होगा नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल देखिए, इसे अर्थ समिट यानी कि पृथ्वी शिखर के रूप में भी जाना जाता है, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी राइट आंसर। और इसी से संबंधित एक क्वेश्चन और एग्जाम में आता है कि जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्रीय फ्रेमवर्क कन्वेंशन यानी कि UNFCCC या FCCC निम्नलिखित में आयोजित किया गया था। तो ये किस वर्ष में दोस्तों आयोजित किया गया था ये आपको बताना है, और ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 1992 में, यानी कि आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। और कब से कब तक दोस्तों? 3 से 14 जून, 3 जून से लेकर 14 जून तक ये चला था 1992 में, और इसको अर्थ समिट के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है दोस्तों, बेसल सम्मेलन कब से प्रभावी हो गया? तो आपको बताना है बेसल कन्वेंशन बिकम अफेक्टिव कब से अफेक्टिव हुआ था। तो फटाफट से आंसर बताइए।
बिल्कुल, देखिए बेसल सम्मेलन कब से प्रभावी हो गया, ये हुआ था, ये भी 1992 से हुआ था, ठीक है। अब इसमें कन्फ्यूजन होता है कि 1989 आंसर क्यों नहीं है। देखिए मैं आपको बता दूं कि लागू होना और साइन होना, ठीक है, वो दोनों में डिफरेंस होता है। तो ये 22 मार्च 1989 में, 22 मार्च 1989 में ये साइन हो गया था, बट जो लागू हुआ था वो 5 मई 1992 से हुआ था, 1992 से, ठीक है, 5 मार्च से। ऑलराइट, चलिए, और आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना भूलिएगा मत। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन होने वाले हैं, हर एक क्वेश्चन एग्जाम में पहले से पूछा जा चुका है। COP यानी कि कोप शब्द में C का अर्थ क्या है, बताइए। देखिए कोप शब्द में C का मतलब है कॉन्फ्रेंस, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी सम्मेलन, इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। एक क्वेश्चन आता है कि सेकेंडरी एयर पॉल्यूशन यानी कि द्वितीयक वायु प्रदूषक कौन सा है इनमें से, बताइए बताइए। तो सेकेंडरी एयर पॉल्यूशन दोस्तों है आपका कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। फटाफट कवर करते हैं, 20 क्वेश्चन कवर कराने वाला हूँ इस पीडीएफ के, फिर अगली पीडीएफ में यानी कि अगली पीडीएफ में फिर 20 मिलेंगे आपको। इसी तरीके से बहुत सारे क्वेश्चन मैं कवर कराने वाला हूँ, थोड़ा शॉर्ट रखेंगे वीडियो को ताकि आप भी इसको बार बार देख सकें। लगातार कार्बनिक प्रदूषकों पर स्टॉकहोम कन्वेंशन एक अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण संधि है जिसे 2001 में हस्ताक्षरित किया, और इसके प्रभाव यानी कि ये फिर लागू कब से हुआ था यही आपसे पूछ लिया गया है। तो 2001 में ये अगर साइन हुआ था ये ट्रीटी, तो ये लागू हुई थी दोस्तों 2004 में जाके, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ऑलराइट, तो ये भी आपको याद रखना है दोस्तों। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन प्रमुख फोटोकेमिकल स्मॉग है, जल्दी बताइए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन, यानी कि D is the right answer. ये आप सभी ने आंसर लगा ही दिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीने के पानी के कारणों में फ्लोराइड की अधिकता क्या कर सकती है दोस्तों? देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्लोरोसिस, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी, और मेरे हिसाब से आपने भी यही आंसर लगाया होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, ताजमहल पीला हो रहा है, निम्नलिखित में से कौन जिम्मेदार है? तो इसमें से जो जिम्मेदार है दोस्तों बिल्कुल, देखिए अभी आप जाके देखोगे वैसे तो बहुत साफ सफाई चलती रहती है, ठीक है, बट इसके लिए जो जिम्मेदार है वो है आपका सल्फर डाइऑक्साइड, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों डी राइट आंसर। ठीक है, ये आपका देखना है। देखिए acidic rain is responsible for turning Taj Mahal yellow, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्रोस शब्द किसका प्रतिनिधित्व करता है जिसे हाल ही में समाचारों में देखा गया है? तो ये प्रतिनिधित्व करता है दोस्तों बोटनेट का। ऑप्शन हो जाएगा बी करेक्ट आंसर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं दोस्तों, और काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है। HR 6819 क्या है जिसे यूरोपीय दक्षिणी वेधशाला द्वारा खोजा गया है? तो ये दोस्तों एक क्या है, ब्लैक होल है, ठीक है ना। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाने वाला है। दोस्तों अगला क्वेश्चन दोस्तों, Indian Council of Medical Research ने हाल ही में किस प्रजाति में एक और तरह के कोरोना वायरस की उपस्थिति की खोज की है? तो ये की गई है दोस्तों बैट्स यानी कि चमगादड़ में, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाने वाला है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजने वाली पहली निजी अंतर्राष्ट्रीय कंपनी कौन सी है? ये तो आप सभी को पता ही होगा दोस्तों। ये पहली प्राइवेट कंपनी दोस्तों स्पेस एक्स है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन पर भारत की पहली राष्ट्रीय कार्य योजना कब शुरू की गई थी? तो बताइए जल्दी से। तो ये हुई थी दोस्तों 2008 में, ठीक है ना। राइट आंसर बी हो जाने वाला है। चलिए नेक्स्ट, और नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फ्रेंच गयाना से कौन सा भारतीय उपग्रह लॉन्च किया गया है? तो बताइए दोस्तों जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो GSAT-30 हो जाएगा, यानी कि B is the right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन आ रहा है आपका, the green peblet का उपयोग किसके लिए किया जाता है? बताइए। छोटे किसान के लिए दोस्तों, यानी कि स्मॉल फार्मर्स के लिए। तो सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, और नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने ग्रीन इंडिया के लिए राष्ट्रीय मिशन शुरू किया है?
तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा पर्यावरण और वन मंत्रालय, यानी कि आपका बी राइट आंसर हो जाएगा, ministry of environment and forest. Next, और दोस्तों एक क्वेश्चन है आपका, डोडो को खालिस्तान प्रजाति कहा जाता है। तो देखिए डोडो जो है ये एक विलुप्त प्रजाति है जो कि मॉरिशस के द्वीपों में पहले पाई जाती थी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाने वाला है, ठीक है। और देखिए नेक्स्ट पीडीएफ में, यानी कि नेक्स्ट वीडियो में भी और नेक्स्ट पीडीएफ में भी आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिलते रहे हैं और मिलते रहेंगे। तो प्लीज़ आप सभी वीडियोस को लाइक कर दिया करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट। दोस्तों सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन रखिए ताकि वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अपना ख्याल रखिए। और किसी को भी अनअकैडमी पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है तो ये कोड आप यूज कर सकते हैं, study 10 without any space. चलिए भाई मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, bye bye, take care everyone.